चले जी स्टार्ट हो गया ट्रिप हमारा और आज कहां लेके जा रहे हैं आपको फोड़ा वीडियो के आखिर में आपको बताते हैं वह से शुरू में देता हूं कि आज जा रहे हैं गडाप की तरफ और थोड़ा सापके आइडिया जहन में आ चुका होगा कि हम जा किस तरफ तो आज आपको गड़ाब की सेर कराते हैं इन्शाल्ला अच्छा जी अब हम पहुंच गए हैं यह गड़ाब का एक बड़ा मशूर स्टॉप कॉनकर स्टॉप गबोल स्टॉप तो यह हमारे बहुत पुराने दोस्ते नवीद बलोज और यूनिवर्स्टी से हमारे दोस्ते है हैं बहुत पुराने यानि कुछ बारा साल तेरा साल हो गए होंगे हैं 14 साल पहले की हमारी दोस्ती और आज बड़े लंबे अर्से बाद मैं इनके पास आया हूं तो अब यह हमें आगे लेके जाएंगे और यह इनके बांजे हैं भाई हमारे यह समझें आज के हमारे जो है अगर करीप करीब हैं और सबसे में बहुतरी जो से रूट की एक विधी ए ना वह स्रोट पर किस तरह कावर ड़े सारा आधर असा अगर और दोस्त थैसे बारिशों में इस तरह का बार्ष आ होता है यह कि आप अगर कभी बारिशों में आपका चंड लगे तो आप लाजमी यहां पर आए और इसकी ग्रीनरी को इंजवाय करें यहां और अच्छा जी अब हम देखें वहां रोड से उतर के यह आपको दिख रहा है जंगल हम यहां आए हैं और यहां पर जो हमारे दोस्त जो हैं वहां के मकामी है यहीं उनकी सालों से रहाई शार्त वह बतारे हैं कि य बड़ी गरीन यहां पर आपे अठाराइस साल मतलब अठारों सथी कबरें और लोग यहां आने से भी अववाइड करते हैं तो यह दोस्त हमारे बताइंगे इसके बारे में मजीद अबीद बनाए जारा आगे इस कब्रस्तान के बारे में यह आप एरान से और तजारती रूटे यहां से यहां पर एक कफी पुरान आया और तक्रीबर यहां पर जिन्नाद का बी बसेरा का जाता है कि लोग के ते हमने दॉच तक नहीं देखे मंगर लोग केते हैं कि अदर जि अधिवाए केते हैं तक्रीबर नीस सो अठाशी यहां पर पानी साथ यहां पर पानी पर शार्ट पर था ता अच्छ वोग केते हैं कश्मीर से भी ज्यादा फूप सब्सक्ति लाइका था इतना ग्रीन था जा इतना ग्रीन वी थी है मगर फिर बारिशें कम होना मूना शू तो पर ना काफी थे अगर तूट गया तो ये पूरा इलायका ये डूब जाए गया और खासतों हमारा गाउं है गाउं लिए गाउंगोट वह नदी के किनारे में और हमारे रहे हैं दो-ती नाकस बनाई गई गये जो कभी भी तूट सकती है अगर पानी को प्रेशर बरदाश कर सकती है कि अल्लात आल्ला सारी चीजें जो है बहतर रखे और आफियत वाला मामला हमाएं इस यह देखें पहुंच गया हम थेड़ो डैम पे हैं तो मैं अक्सर अपने दोस्तों को कहता हूं इन फेक्ट मैं यहां पर पहले अपने फैमिली के साथ भी आ चुका हूं और य कराची से नेरस्ट अगर कोई आपको ऐसा स्वाट चाहिए जहां बोले जागे कैम्पिंग में एटलिस कर सको ना तो यह बैस्ट एरिया है आप यूटी चैक करें सेरिया कि इतना ग्रीन और पुष कलर का यहां पर जो पानी आ रहा है जो नदर आ रहा है आप उफ क्या बात स्पान अल्लाह चले जी ठड़ों से तो भूली है और अब हम जा रहे हैं जो है वो बहुत सारी अबी रिसेंट्ली अपने स्ट्रींड देखें हुए लाहूती पॉइंट्स के नाम से जो चश्में आपको नजर आ रहे हैं कुछ आप शारे हैं तो वहीं हमें दोस्त लेके जा रहा है तो आप वहां जाते हैं लेकिन बड़ी पीसफ़ल जगह है और बहुत पीसफुल जगह है और पहले बी एक बार मैं आपको बताया कि मैं आचोगा हूं और मैं बहुत पसंद करता हूं जगह को एक तो नेरस्ट है और मतलब आप आसानी से आप घड़ से कराशी में कहीं से भी निकलो तो गंटे में सबागे मैं पर आपको पहले बताया कि मैं तो इसने के लिए नहीं जगा बुरी नहीं कोई लोकल साथ हो मेरे बास तो मेरा दोस्त है पुराना लेकिन आपको नौमली यहां गबोल स्टॉप है वहां से कोई बीजाएगी जाएगी आपको लोग आप उनको रॉलाइट पर साथ देलो उसक तो आप कुछ पैसे बखार रहा देते हैं तो मेरे खाल से आपको लोग मिल जाए देखें यहां पर भी देखेंगे लोग आए पका रहे हैं अच्छा पिकनिक पॉइंट है बहुत अच्छा पिकनिक स्पॉट है अच्छा पिकनिक इस तरह की रोड ना शायद से कवर्ड है यह बहुत ही कोई आला जगा है मैं बहुत इसको हाई रेट करता हूं कराजी में ना कि अगर आपको सिर्फ कोई एक रोड देखने जानी है जो आपको आप भोलो ग्रीन हो लश ग्रीन हो चारो तरह से ढकी भी हो इस तरह कि आपको अकसर सोशल मीडिया पानी जब बारिशों को फूल होता तो यहां से वह जाता है इसलिए रोड वोड सारी बह गई है यहां से और यह जिस रस्ते बेभी हम जा रहे है यह आल्टरनेट बनाया है कुछ अर्से के लिए इसका और नो जो पूरा प्रॉपर रास्ता है वो तो पूरा डैमिज हो लाहोती पॉइंट की तरफ लेकिन अभी मुझे भी नहीं आइडिया कि कितने आगे जाके आएगा तो चले जब तक रहें आप हमारे साथ सफर में और वहां पहुंचके आपको मजीद दिखातें के वहां की क्या ब्यूटी है और वहां पे क्या लोग है या नहीं है और सार लोग दिस्ट्रब हुए थे तो अभी तो मैं देख रहा था कि दुबारा से अपने घरवार सेट कर लिए लेकिन यहां पर यह मसला है कि जब ठड़ो नदी ठड़ो डैम में पानी भड़ता है और वह ओर फ्लो होता है तो फिर वह नदी आपको बता है कि किस तेजिशे फ् करने करता है सामने आपको पहाड़ी को नदर आ रहा है और यहां के लोग मुझे देखे भी काफी नाराज भी है कि कुछ कंफ्लिक्स हैं का जमीनों को लेकर वह नदर आने लगा करीब करीब पानी में से हमें गुजर के जाना पड़ेगा देखते हैं बाई जहां से निकाल अब बड़ी मुशकल से निकलिये भाई यहां पर बाई कि चले है जुते हुते सारे गीले हो गए लेकिन खैर है भाई अब देखे हमारे दो फिलाडी दोजिया पीछे आरे मजीद लेकिन तो बी वेरी ओनेस्ट यह जगा बाई के लिए ही बहतर है और आप यहां पर ट्रेवलिंग को ज्यादे एंजॉय करेंगे हम खुद भी एंजॉय करेंगे मैं एक बार पहले ठड़ो तक आया हूं आया उसका गाड़ी में था लेकिन बाई की ट्रेवलिंग यहां ज् इससे भी अब गुदर के लेकिन एक और आगई पानी वाली जगह जहां से अब हमें गुदर के जाना होगा तो एक और इम्तिहान है यह बिस्मिल्ला रख्मान रहीम और यह तोड़ा सा ज्यादा मुश्किल लग रहा है मुझे क्योंकि पानी कह रहा है हो शुकर है निकल गई वाई निकल गई अब जब तोस्तों कि यह निकल गए निकल गए निकल गए हमारे बागी हमारे दोजी है न वह भी निकल गए मज़ेदार पानी हो रहा था अब नवीद यह क्या पानी पीते हैं लोग यह वह लोग यह यह शफाफ पानी है यह बहुत शफाफ पानी पीने के लिए इस्तमाल हो जबनी कहां से आरा यह वह आप्शा रहे हैं जो चश्मे का कहां से आरा दोस्ती बताओ पाक। हम आप बगो तो यह हैं तक आप बहुत रहे हैं यह बाई शिर्मार है हमारे बहुत शर्मार रहें है लेकिन ज्यादा जो है बाबी हमारी थोड़ी देखेंगी आपको इसमें चले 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 बाई आगे का सफर बांगते हैं चलो बहुत एक और नदी आगई क्रॉस करने के लिए बिस्मिल्ला रख्मान ररहीम अल्ला ताला कि असल में पानी कह रहा है ना इसलिए मसला हो रहा है कि नहीं निकल जाएंगे कि निकल गई है कि निकल गई है अब हमें लग रहा है वह पॉइंट करीब है कि वह देखें गाडी नजर आ रही है लेकिन रास्ता जो ना बड़ा यह पत्रीला रास्ता है यहां तक तो आप कहलें कि सिर्फ वह आपकी बाइक सी आ सकती है और ना आपको गाड़ी पीछे-खड़ी करें नहीं है लेकिन फैमिली आई हुए लेकिन फैमिली जाती है ठीक है सुंसान है जगह सब कुछ दिन-दिन विद्री कर साथ ही द मैं रहाजा होगा विभ्ता होकी दोडोल्त कर लूग इसा ही एका अँजय कोई मकामी में परेशानी में होगागा गोगल मैक पर दूप्लाे के विद्स है अपन्हा सुगल प्ली कर दाओ है कि और लेकिन बाज तो इसलिए में बाहर पर फोकस कर रहा हूं कि जिसको भी आना है वो कोशिश करें कि वहां से जो है गबोल जो स्टॉप आयता है वहां से किसी मकामी को अपने साथ देलें वहां पर आपको बहुत सारे लोग मिल जाते हैं इंको बता और गाइड ले ले आपको और फिर जाएं यह जामशोर है यहां जामशोर है अब जो हम आगे ना वह जामशोर की उडूर पर इसको कहते हैं कि वहां पर कराची की उडूर खता हो जाती है और यहां से डिस्ट्रिक जामशोर हो जाता है कि छोटा सदा उतना मसला नहीं हो गुजर गई यहां पर आरहां से और यह लेकिन है कि सारा रॉकी एरिया यह हिल्स है जो कि कभी इनका जो है वो कटाओ भी बता रहा कि यहां यह पानी नहीं शाहिद यह जाएगा काटी है जेकिन है भई टफ राइड है यहां इस इस पॉइंट की राइड जो है थोड़ी सी टफ है कि आपने टोटी जो है वो बाइक राइड करनी वह पहाडों के ही करनी है और समल के वह भी जब से ना पाहड को काट के रास्ते बनें और सारे रेतीले मतलब बजरी पड़ी जालें पहलें लोगारी यह जो रहाइ है आज अप लेकिन गाट के पास ही यहां से बहुत इत्मिनान से अराम से ब्ल्कुल आप कहलें खडी ही देह वान है जिसाल दूपर गाया है अब को देंसा रिभाई की सानब आपको दोड़ा रिभाई की से अनद लोगा ये आगया बाई ये फ्रेश वाटर है क्या बात है ग्रेज़ नियुको अप्रेट पाँ लुको यह लुको थे लुको अप्रेट कि अप्रेट अप्रेट के लिए। यह आ रहा है पानी का शोर, आहा हा, क्या बात है से यह नदी से बाता हूँ आ रहा है पानी, यह चश्मा है यहाँ, विखरे है यह यह हौस सा एक बनावाई और यह बनावाई देखें, दूसरा चश्मा जो है वो यह है कि यह दूसरे जश्मा कि आप बलो जब बता इसके पॉइंट को क्या इसका पूरा नाम है कि लाउधी पॉइंट कहते हैं इसको यार यार यह जो हमारे लोग का मसला है ना यह आप इससे कभी जान नी चुड़ा सकते यह देखें यह हमारा भाई बता रहा है कि बिल्कुल क्ल स्टेक पदे नी क्या-कया यहां पढ़ा है अब इसलिए पहले नहीं चोड़ते यह देखेंगे पूरा इस माओल को यह देखेंगे यह पानी शीशे के तरह चमक दार पानी था इसके भारत या देख रहे हैं यह मगामी लोग का ना यह जो है उनका इतरास बिल्कुल जाइ प्रोटा गया है लोग जब यहां पर बंद करते थे थे पॉइंट को बाबंदी लगाये तो लोग कहते हैं कि देखें यह एक अच्छा पॉइंट बंद कर दिया तो प्लीज प्लीज यह चीजे यह आप ना करें यह गन ना पहला है और यह है तो आप इसको गहें तो यह मकाम पानाते हैं छोड़ो नहीं आपके बिल्कुल यह बिल्कुल सही आपकी इस अथराज है कि गंदगी यह नहीं होनी चाहिए जो हम अपने साथ चीजे लेकर आते हैं तो इसके रैप उसके कच्रा भी अपने साथ ले जा सकते हैं कोई इसमें बिग डिल नहीं है कि यह देखें पानी का लेविल कि आहाँ तेज भाई पानी तेज है बहुत तेज पानी है और वह देखें आंके गहरा भी दिख रहा है यह जाला मोवराल थारा देखेंगे जाके कि बहुत ही का यह कम दो लु यहां पर यहां पर एच्षी तरह से इन्जफ़ाय करने के बाद ना आने करने के बाद इपार ताइविंग करने कके बाद और जो है वह स्विमिंग कर offenders के बाद अब यहां से इम जा रहे हैं आगे और एक और जगा एक क्वाइंट पर जाके कोशिश करेंगे वहां पर भी थोड़ा सा स्विमिंग का कोई माहूल बनाए और उसके बाद जो है फिर नेकलेंगे घर की तरफ वह देख रहे हैं वह जहां तक आपको दूर तक नजर आ रहा है वहां से भी हम बॉक करते हैं सारे र करते हैं सारे पानाए प्रोंस पर जब ही तरिख प्रक्षपिंग बॉक करते हैं वहां आपको दोर बनाए प्रा हैंे वहां झाल झाल ताकत है अच्छा तेक है यह विपी एक जगा कराची के नेरस में सबसे करी बगर को अच्छी ग्री देखें वो गड़ा भी है जहां पर आप आ सकते हैं और यह रहा वो चाय का ढाबा बहुत ही अच्छी बहुत ही खुबसूर जगह है अच्छा इसी जगह पर होटल के बिल्कुल बराबर में वो देख रहे हैं आप दुकान बड़ी मश्यूर है यहां पर मिलता है एक बेत्रीन किसम का हल्वा यह यह देसी गी में बश्यूर बना यहां के मकामी लुक बताते हैं बहुत चलता है कौन सी जगह है नवीर यह कुरेशी स्टॉब हल्वा शू अच्छा बई यह जगह का इसके नाम है तो हल्वा के इसके बारे में कहा जाता है कि यह आपने एक बार खा लिया तो बिर रात को आपको सोने नहीं देगाई उसका किस लेविल का लवाएगे अच्छा तो भाईयों वो जो जगह स्पॉर्ट पर हम आये थे उस नदी सो तो मों के आगए अनफॉर्शनेटली मुबाईल वां बैग में ता तो मैं वो शूट नहीं कर सका क्योंकि वो पानी में जाने के बाद पर हिम्मर भी मुबाईल निकाल इसा वालागा यर किस कमाड़ आलागा यहार यहाँ में स्था है हाँ जी भाई अब पहुंच गया हम हमारे वो जो होस्ट है यहां के हमारे दोस्त उनके घर पे पहुंच चुके हैं और यह उनकी तरफ से बेतरीन किसिम की जो देखें अब जियाफत का इंतिजाम किया गया है और अब यहां पे जो है हम लंच करेंगे आज ओओ फुल देसी महौल माशाला माशाला क्या बात है यह खोलो भाई इसमें क्या है इसमें चामल हो हाँ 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 क्या ही बात है भाई फिश विश सब कुछ है भाई दर माशाला फुल देसी महौल है फुल देसी बी क्या बात है यह यह अलु शिंद्ध के हर घर में आपको अन्यमाशाला बहुतरीबिशन वेतरी पर डाल देले लिए तो चले हैं अब खाना शुरू करते हैं अब दॉर्वाप को बला लो नो यह आज ए बैठे मेटें मेटें तो बिसमिल्ला करते हैं अब खाना है और इसके बाद फिर वापसी का रास्ता आपको दिखाते हैं यह हमेशा हमारा पिशली बार भी इन्होंने जो है मुझे आधाया तो ऐसी बेद्रीन किसम के जियाफत असभग भी जो इसका इत्माम किया था और आज फिर उन्होंने भाई बहुत तकलुफ कर दिया आपने अमीन सुमामिन और भी बैठते हैं हमारे साथ इंशालला फिर खाना खाते हैं जिस आज इनकी वैसे हमारे जो दोस्तों की तरफ से जो है वह इनका बहुत शुक्रिया अपना वक देने के लिए बहुत खाने के लिए अपनी पूरी जगहें आपर दिखाने के लिए तो अब भी वापसी के सफ़र लेते हैं और इंशालला अलाने चाहा तो फिर अगले किसी सफर आपसा मुलागा दोगी अलाहा प्लिसमा